तो दोस्तों, हाल ही में मैं आप लोगों को एक वीडियो के माध्यम से बताया था कि Tanzania के defense minister के साथ एक बहुत बड़ा डेलीगेशन भारत के दौरे पे आया है। और दोस्तों, इस डेलीगेशन का जहां पे मुलाकात भारत के defense minister राजनाथ सिंह के साथ हुआ, तो वहीं पे Tanzania के defense minister के नेतृत्व वाले इस डेलीगेशन के एक विजिट Bharat Dynamics Limited का भी हुआ है। और दोस्तों, Bharat Dynamics Limited के इस विजिट के बाद खबर ये बना हुआ है कि शायद भारत को Tanzania से एक बहुत बड़ा डिफेंस डील हासिल हो सकता है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि अगर भारत और Tanzania के बीच में कोई बहुत बड़ा डिफेंस डील होता है तो ऐसा कौन कौन सा हथियार है जो भारत की तरफ से ऑफर किया जा सकता है और कौन कौन से हथियार Tanzania भारत से खरीदने में तैयार होगा। तो डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। दोस्तों, रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि East African country Tanzania Bharat के नेक्स्ट बड़े डिफेंस परचेजर में शामिल हो सकता है। मतलब Tanzania की तरफ से भारत से बड़े मात्रा में हथियारों को आने वाले समय में खरीदा जा सकता है। और दोस्तों, ये दावा इसलिए किया जा रहा है क्योंकि हाल ही में Tanzania के defence minister doctor Stergomena Lawrence Tax के नेतृत्व में एक बहुत बड़ा डेलीगेशन भारत आया था और इस डेलीगेशन के द्वारा Bharat Dynamics Limited के manufacturing facilities का भी विजिट किया गया था। Tanzania के defense minister को भारत के वरिष्ठ अधिकारियों के तरफ से होस्ट करते हुए संपूर्ण विजिट को करवाया गया और उनके सामने कई तरीके के तथ्य और भारत के द्वारा मैन्युफैक्चर किए जाने वाले हथियारों का जानकारी भी रखा गया। दोस्तों, रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि जब Tanzania के ये डिफेंस डेलीगेशन का विजिट Bharat Dynamics Limited का हो रहा था, तब Bharat Dynamics Limited के तरफ से उन सभी हथियारों को उनके सामने रखा गया जो Bharat Dynamics Limited के द्वारा एक्सपोर्ट के लिए अन्य देशों को ऑफर किया जा रहा है। इन हथियारों में Bharat Dynamics Limited की तरफ से निर्माण किए जाने वाले Anti-Tank Guided Missile से शुरू करके surface to air missile, underwater weapon, counter measure dispatching system, drone delivery bomb, drone delivery missile जैसे सिस्टम तक शामिल है। दोस्तों, इस विजिट के बाद Bharat Dynamics Limited के चेयरमैन और managing director retired commodore Siddharth Mishra की तरफ से बयान देते हुए बताया गया है कि ये जो विजिट है ये दोनों देशों के बीच के जो रिलेशनशिप है इसे और स्ट्रेंथन करेगा। अब दोस्तों, बड़ा सवाल ये है कि अगर Tanzania की तरफ से भारत से कुछ हथियारों को खरीदा जाता है तो ऐसा कौन सा खास हथियार होगा जो Tanzania भारत से खरीद सकता है या भारत के द्वारा Tanzania के सामने ऑफर के तहत रखा जा सकता है। दोस्तों, इस लिस्ट में जो सबसे पहला नाम है वो है Anti-Tank Guided Missile, मतलब Bharat Dynamics Limited की तरफ से निर्माण किए जाने वाले टैंक भेदी मिसाइल। दोस्तों, रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि Bharat Dynamics Limited की तरफ से जिन एंटी टैंक गाइडेड मिसाइलों को ऑफर के तहत सामने रखा जा रहा है उनमें बेसिकली तीन तरीके के मिसाइल है। पहला तो नाम है मिलान टू टी, जबकि दूसरा है कॉन्कोर्स एम और तीसरा है Nag anti tank guided missile. Milan two T और कॉन्कोर्स एम असल में सेकंड जनरेशन के एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल है जिसे Bharat Dynamics Limited की तरफ से प्रोड्यूस किया जाता है और ये असल में यूरोपियन एमबीडीए मिसाइल सिस्टम्स के और रशियन ओरिजिन इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर के मिसाइल है जिसे भारत केवल मात्र लाइसेंसली प्रोड्यूस करता है। दोस्तों, मिलान टू टी मिसाइल को अगर देखा जाए तो ये एक ग्राउंड लॉन्च और व्हीकल लॉन्च मिसाइल है, जबकि Konkurs M ground based launcher और बीएमपी टू टैंक से दागा जा सकता है। मिलान टू का रेंज करीबन 1850 मीटर है, तो वहीं पे कॉन्कोर्स एम मिसाइल करीब करीब 75 मीटर से लेके 4000 मीटर के रेंज तक काम कर सकता है और वो भी केवल मात्र 19 सेकंड में ये टारगेट तक पहुंच सकता है। पर दोस्तों यहाँ पे जो तीसरा मिसाइल Bharat Dynamics Limited की तरफ से एक्सपोर्ट के लिए रखा गया है वो है नाग मिसाइल। ये इंडिजिनियसली डेवलप किया हुआ एक थर्ड जनरेशन के all weather anti tank guided missile है। इसे जमीन से हवा से दागा जा सकता है। दोस्तों रिपोर्ट के मुताबिक जब नाग मिसाइल को जमीन में स्थित लॉन्चर से दागा जाता है तो ये चार किलोमीटर के दूर तक टारगेट को निशाना बना सकता है, जबकि अगर इसे हवा से दागा गया तो ये सात किलोमीटर तक टारगेट का पीछा करके उसे ध्वस्त कर सकता है। और दोस्तों anti tank guided missile Nag चलते हुए व्हीकलों के ऊपर भी हमला कर सकता है और एक जगह में खड़े हुए व्हीकलों को भी पलक झपकते ही तबाह कर सकता है। दोस्तों Bharat Dynamics Limited की तरफ से दूसरे जो हथियार को एक्सपोर्ट के लिए रखा गया है वो हथियार है Surface to Air Missile. यहाँ पे दोस्तों Surface to Air Missile के रूप में Bharat Dynamics Limited की तरफ से दो हथियारों को ऑफर के तहत रखा गया है, जिनमें एक है आकाश मिसाइल जबकि दूसरा है medium range surface to air missile या फिर कहे तो MRSAM. दोस्तों आकाश असल में संपूर्ण स्वदेशी all weather medium range surface to air missile है, जिसे state owned defence research and development organisation के तरफ से डिजाइन और डेवलप किया गया है। आकाश मिसाइल के संपूर्ण जो सिस्टम है उसमें launcher, control centre, integral mission guidance system और एक्सप्लोरेशन मैकेनिज्म सिस्टम होता है। इसमें multifunctional fire control radar, digital auto pilot जैसे सिस्टम भी है। इसमें प्रोसेस कमांड कंट्रोल, कम्युनिकेशन और इंटेलिजेंस सिस्टम मतलब सी फोर आई सिस्टम्स भी होता है। दोस्तों ये जो आकाश मिसाइल है इसके हर एक बैटरी में चार three dimensional passive electronical scan array radar और चार सेल्फ प्रोपेल लॉन्चर होता है। हर लॉन्चर में तीन मिसाइल होता है और सभी मिसाइल एक दूसरे के साथ इंटरकनेक्टेड होता है। इसके बैटरी में भी एक कंट्रोल सेंटर और बैटरी लेवल रडार रहता है जिसे राजेंद्र रडार कहा जाता है। दोस्तों ये जो मिसाइल है ये 60 किलोग्राम के वॉरहेड को कैरी करता है और 30 से 35 किलोमीटर के रेंज में हवाई टारगेट को निशाना बनाने में सक्षम है। आकाश मिसाइल जिन हवाई टारगेटों को निशाना बना सकता है उसमें मैन्यूवरेबल टारगेट जैसे कि unmanned aerial vehicle, cruise missile, missile launch chopper, fighter aircraft जैसे हथियार शामिल है। आकाश मिसाइल के जो इंटरसेप्टर मिसाइल है ये करीबन मार्क 2.8 से लेकर मार्क 3.5 के रफ्तार में ट्रैवल कर सकता है और इसकी किल प्रोबेबिलिटी करीबन 88% है, जिसे हाल फिलहाल में बढ़ा के करीबन 98.5% तक किया गया है। और दोस्तों बताया जाता है कि पहले मिसाइल को लॉन्च करने के पांच सेकंड के बाद ही दूसरा मिसाइल को लॉन्च किया जा सकता है। दोस्तों इसके अलावा जो MRSAM या फिर कहे तो medium range surface to air missile का ऑफर किया जा रहा है वो असल में बराक एट मिसाइलों के ही एक वर्जन है जिसे डीआरडीओ और आईएआई के द्वारा ज्वाइंटली बनाया गया है। ये लगभग आकाश जैसे सभी टारगेटों को हवा में निशाना बना सकता है, लेकिन इसका रेंज करीबन 70 किलोमीटर है। और दोस्तों ये जो सिस्टम है इसके लॉन्चर में करीब करीब आठ मिसाइल है और मिसाइलों को एक तरीके से कैनिस्टराइज स्टोर किया जाता है, जिस वजह से ये जो मिसाइल है ये वर्टिकली लॉन्च हो सकता है और 360 डिग्री में काम कर सकता है। दोस्तों नेक्स्ट जो बड़े हथियार Bharat Dynamics Limited की तरफ से ऑफर के तहत एक्सपोर्ट के लिए रखा गया है वो है underwater weapon. Bharat Dynamic Limited की तरफ से लाइट वेट Torpedo मतलब एडवांस लाइट Torpedo शायना के साथ साथ हैवी वेट Torpedo वरुणास्त्र का निर्माण किया जाता है। दोस्तों दोनों Torpedo ही इंडोजीनियस है और इसे naval science and technology laboratory की तरफ से निर्माण किया गया है। ये Torpedo इलेक्ट्रॉनिक प्रोपल्सन सिस्टमों से लैस है। और दोस्तों आपके जानकारी के लिए बता दूं कि ये जो varunastra Torpedo है इसे केवल मात्र जहाज में स्थित लॉन्चरों के द्वारा ही दागा जा सकता है। हालांकि एडवांस लाइट Torpedo शायना को जहाज हेलीकॉप्टर दोनों जगह से ही दागा जा सकता है। एडवांस लाइट Torpedo का रेंज करीबन 19 किलोमीटर है और ये करीब करीब 61.1 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से ट्रैवल कर सकता है। दोस्तों ये Torpedo 450 मीटर के गहराई तक जा सकता है और इसमें करीबन 50 किलोग्राम के वॉरहेड रहता है, जबकि वरुणास्त्र का रेंज इससे अधिक है और करीबन ये रेंज 40 किलोमीटर है। रफ्तार 70 किलोमीटर पर आवर है और मैक्सिमम डेप्थ करीबन 400 मीटर है, तो वहीं पे इसमें 250 किलोग्राम के वॉरहेड रहता है। दोस्तों इसके अलावा Bharat Dynamics Limited के तरफ से एक्सपोर्ट के लिए अन्य जो हथियार को रखा गया है उनमें ड्रोन लॉन्च हथियार शामिल है। दोस्तों मई 2022 में Bharat Dynamics Limited के तरफ से अपने आर्म्ड क्वाडकॉप्टर ड्रोन को भारत ड्रोन महोत्सव 2022 के दरमियान शोकेस किया गया था। दोस्तों इसके साथ साथ कंपनी के तरफ से डिस्प्ले में दो drone launch semi active homing मिसाइलों को भी प्रदर्शित किया गया था, जिनमें एक एक किलोग्राम के वजन वाले मिसाइल था तो वहीं पे दूसरा करीबन साढ़े तीन किलोग्राम के वजन वाला मिसाइल था। दोस्तों बताया जाता है कि Bharat Dynamics Limited के तरफ से जो क्वाडकॉप्टर या फिर ड्रोन का प्रदर्शन किया गया है वो बेसिकली एंटी आर्मर मिसाइलों को कैरी कर सकता है और टॉप अटैक कैपेबिलिटी भी है और ये एक किलोमीटर के रेंज में टारगेट को निशाना बना सकता है। पिछले साल दुबई एयर शो के दरमियान भी कंपनी की तरफ से एक किलोग्राम क्लास के ड्रोन लॉन्च बॉम्ब्स को प्रदर्शित किया गया था, जो करीब करीब 770 किलोग्राम के कंट्रोल फ्रैगमेंटेशन वॉरहेड को कैरी कर सकता है। रिपोर्ट के मुताबिक ये बॉम्ब 65 मिलीमीटर के कैलिबर वाला है और इसका लंबाई करीबन 325 मिलीमीटर के आसपास है। हालांकि इसके अलावा एक डेढ़ किलोग्राम के प्रिसीजन गाइडेड मिसाइल को भी दिखाया गया था जो ड्रोन के द्वारा लॉन्च किया जा सकता है, जिसका रेंज एक किलोमीटर के आसपास है और ये mid course guidance, semi active laser homing guidance system जैसे सिस्टमों से लैस है और टर्मिनल स्टेज में ये बेहतरीन ढंग से काम कर सकता है। रिपोर्ट के मुताबिक ये 300 ग्राम के anti personnel, anti material multipurpose warhead को कैरी करता है, जो ट्रूप्स को तितर बितर करने में या फिर सॉफ्ट टारगेटों को निशाना बनाने में सक्षम है। कुल मिला के दोस्तों Bharat Dynamics Limited के इस सभी तरीके के हथियारों को Bharat Dynamics Limited के द्वारा एक्सपोर्ट के लिए दुनिया के सामने रखा गया है और Tanzania के डेलीगेशन के सामने भी अपने हथियारों के प्रदर्शनी के साथ साथ हथियारों के महत्व के बारे में भी जानकारी दिया गया है। तो माना जा रहा है कि इन हथियारों को देखने के बाद Tanzania के डिफेंस डेलीगेशन के तरफ से कोई बड़ा डिसीजन लिया जा सकता है और भारत से महत्वपूर्ण हथियारों को खरीदने का भी तैयारी किया जा सकता है। हालांकि दोस्तों खाली इतना नहीं बल्कि Bharat Dynamics Limited के अलावा भारत की और भी कई सारे प्राइवेट कंपनियों के द्वारा Bharat Dynamics Limited के प्रीमिसेस के अंदर अपने हथियारों को दिखाया गया और Tanzania के डिफेंस डेलीगेशन के सामने अपने हथियारों के महत्व के बारे में जानकारी दिया गया। दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो भारत में और भी कई सारे ऐसे स्टेट ओन और प्राइवेट कंपनीज है जो हथियारों का निर्माण करता है और एक्सपोर्ट मार्केट में इन हथियारों को भी उतारने का तैयारी गवर्नमेंट की तरफ से किया जा चुका है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।